हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग स्वागत है आपका हमारे चैनल चीकुपीको लाइफ में तो आज की वीडियो में आप देखने वाले हैं चीकुपीको की स्पेशल मस्ती स्पेशल इसलिए हैं क्योंकि आज हमारे नन्य मुन्हें पाग गये थे जुकि बहुत लंबे टाइम तो देखते हैं क्या करते हैं आज ये देखे चीकुप कहा हमारे चटके बैठे हुए अपने पापा के शूल्डर पर चटके गये एक्शलिय क्या हुआ था कि जब आम इन्हें ले गये तो हमने उतारा नीचे गोथ से तो इनको इतना डर लगा चीको को कि इनको लगा हम कही जंगल में इनको छोड़ने ले आए ये चड़के बैठ गया अभी देख सकते हैं कैसे देख रहा है मैं बेटू किसे देख रहा है ये तना डरा हुआ था कि ये शोल्डर पर ही चड़िया तो मैंने इने उतारने की कोशिस की पर थोड़ी देर तो बैठा रहा फिर उसके फिर उसके बाद थोड़ी दिर बाद इसको अच्छा लगने लगा और ये चारो तरफ घूमभूम की देख रहा है कि कहां गया हूं मैं ये तो चारो तरफ हरा हरा है बहुत अच्छा लग रहा है या तो तो मैं इधर भी जाओंगा उधर भी जाओंगा पूरे में घूम र हुआ जप चार रहा है कि देख है कि चकपाई चल दीए है बाबो की ते क्या था है काफी मतलब खुष था और देख रहा था दोड रहा था भाग रहा था और थोड़ी-धोड़ी देर पर ये कि कहड़े हो के देख ले रहा था, कि हम लोग तो कहीं छोड़ की नहींगे इसको, तो यह मुरमर के पीछेः देख ले रहा था, और फिर उसके बाद इसके स्पीड थोड़ी बड़ती जा रही थी, गुमते जा रहा था, तो हमें थोड़ा सा डर भी था कि कहीं डॉगी न आ जाए क्योंकि यहां पर स्ट्रीट डॉग आते रहते हैं तो इस वज़े से हमें थोड़ा ध्यान देना पड़ रहा था और मैं भी इनके पीछे पीछे थी ताकि यह कहीं दूर न निकल जाए तो फिर डॉगी या कोई और बीचे से आजया जानवर तो इसलिए डर लग रहा था वैसे तो इतना कुछ नहीं आता बड़ स्ट्रीट डॉग कभी कभी आ जाते हैं आपर थोड़ा देखना पड़ता है इसलिए इस दर की वज़े से हम थोड़ा इनको लेके भी नहीं जाते हैं तो इसलिए बहुत मूड चेंज करने के लिए कि पता नहीं क्या हो गया है क्यों लड़ जा रहा है कभी कभी तो थोड़ा थोड़ा लड़ते थे बट आज तो बहुत जादा लड़ाई होगी इन दोनों की बीच में तो फिर इनहीं लेके गए पार्क तो भी अब देख सकते हैं केवल चीकु घुम रहा है और पापा की गोदी में है क्योंकि मैंने एक साथ नहीं उतारा दोनों को कि फिर बदमासी करेंगे तो फिर थोड़ी दिर बाद चीकु घुमें उसके बाद अब पीकु का नंबर है तो देख सकते हैं पीकु भी आ गया है नीचे आप इनकी बार यह ठीक ठाक है गोलू-मोलू सा बच्चा है बलकुल क्यूट सा और हमारे पीकु भी बहुत क्यूट है बट यह इनके थोड़ा है ठीकु से थोड़े कमजोर सा बच्चा है पीकु मेरा इनकी सारी जो एनर्जी है ना वह सारी शेतानी करने में निकल जाती है बहुत शेतान लेकिन थोड़ा हैल्फ में कमजोर है जितना इनको खाने पिने को दो इनके बदमासी के आगे कुछ लगता निया इनको इससे आप पहचान सकते हैं कि चीकु थोड़ा गोलु मोलु है और पीकु थोड़ा सा कमजोर है उससे देखिए हमारे पीकु महराज देख रहे हैं यहा जहां चीकु ने खेला था, तो ये भी थोड़ा सा मस्ती कर रहे है, आइक्शली हम इनको वहाँ पर इसलिए लेके गए, थोड़ा सा आउट साइड है, मतलब वहाँ पर थोड़ा सा डोगी का कम डार रहता है, और फिर भीर भाड कम रहती है तो बच्चे अराम से खेल सकते हैं वहाँ पर इसलिए इन दोनों को लेके गए थे तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो और दोनों बच्चों की मस्ती आपको कैसे लगी तो कमेंट्स में ज़रूर बताना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शरूर करना और शेयर भी करना आपने दोस्तों को ताकि वो भी हमारे चीकू पिकू की मस्ती को देख पाया और अन्जोई करें तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक की लिए बाई